Okay, welcome all of you, स्वागत है आप सभी का। बच्चे हम क्या पढ़ रहे हैं? हम अभी Microcontroller पढ़ रहे हैं। लास्ट क्लास में हमने Microcontroller की हिस्ट्री देखी, Microcontroller क्या है, क्या करता है, बताइए। What is the microcontroller? Microcontroller is similar to the microprocessor. Microprocessor क्या करता था? कोई भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट करता था, अर्थमेटिक लॉजिकल ऑपरेशन करता था। वैसे ही Microcontroller भी use for a execution of program. तो सर फिर अंतर क्या हुआ? क्या पढ़ा था हमने कि microcontroller is a on chip system, is a on chip micro computer. ये पढ़ चुके हैं मैं पहले लेक्चर में, बड़े डिटेल में इत्मीनान से समझाया है। यहाँ पे तो मैं जस्ट आपको एक रिकैप करवा रहा हूँ, ब्रीफ बता रहा हूँ, जिससे हम आगे की चीजों को जोड़ सकें, लिंक बना सके। तो जस्ट 2 और 5 मिनट में मैं आपको बता रहा हूँ क्या हमने देखा। समझ में आया? तो Microcontroller एक तरह का माइक्रोप्रोसेसर ही है। Microprocessor program execution, arithmetic logical operation है ना, और इसमें काम आता है। वैसे ही Microcontroller भी आता है। फिर हमने देखा था तो फिर डिफरेंस क्या है, फिर क्यों पढ़ रहे हैं Microcontroller? Microcontroller और माइक्रोप्रोसेसर में डिफरेंस का मैंने पूरा एक 10 से 15 पॉइंट का आपको डिफरेंशिएट करके चार्ट बनवाया था। उसमें पहला था कि माइक्रोप्रोसेसर में सीपीयू होता है केवल। Microprocessor is a CPU, act as a CPU in micro computer, in computer system. समझ में आ रहा है? Microprocessor act as a CPU in micro computer और computer, but microcontroller work itself as a micro computer. Processor, microprocessor एक सीपीयू की तरह वर्क करता है हमारे कंप्यूटर में, जबकि कंट्रोलर जो होता है Microcontroller, ये अपने आप में एक माइक्रो कंप्यूटर होता है, क्योंकि Microcontroller में सभी कंपोनेंट हमारे एक ही चिप पर होते हैं। कौन-कौन से कंपोनेंट सर? जो भी कंपोनेंट आपको स्पेसिफिक ऑपरेशन करने के लिए नीड होते हैं। सर ये क्या बोल दिया आपने, स्पेसिफिक ऑपरेशन? हमने इसकी बात की थी क्या कि microprocessor general purpose फंक्शन के लिए यूज होता है, जनरल पर्पज कंप्यूटर में यूज होता है। मतलब Microprocessor का यूज करके आप एक से ज्यादा फंक्शन कर सकते हो, बट Microcontroller की स्पेशलिटी ही ये है कि ये स्पेसिफिक फंक्शन, स्पेशल फंक्शन, एक तरह के फंक्शन के लिए डिजाइन किया गया है और उस फंक्शन को करने के लिए जो जो हमें पेरिफेरल चाहिए, रिसोर्सेस चाहिए, जैसे रिसोर्सेस पेरिफेरल क्या होते हैं, RAM, ROM, counter, timer, oscillator, circuit, program counter, stack pointer, ये सभी हमारे ऑन चिप होते हैं। तो मैंने क्या बोला, इसीलिए इसे माइक्रो कंप्यूटर बोलते हैं क्योंकि इसमें सभी रिक्वायर्ड कंपोनेंट ऑन चिप होते हैं, इसलिए इसे ऑन चिप सिस्टम भी बोलते हैं। सब मैं बता चुका हूं, बस जस्ट आपको रिकैप करा रहा हूं, जस्ट रिकैप करा रहा हूं जिससे हम आगे की चीजों को बेहतर समझ पाए। ठीक है, फिर आगे की बात हमने क्या की थी इसमें, जो मैं अभी बोल चुका हूं कि Microcontroller स्पेसिफिक फंक्शन करता है। स्पेसिफिक फंक्शन करता है कि नहीं करता है? जैसे हमने एग्जांपल दिया था कि suppose you want a make a washing machine, उसके लिए Microcontroller बनाना है तो जो जो कंपोनेंट उसके लिए यूज होंगे वो वो आप उसमें लगाओगे। तो एक बात और है कि Microcontroller में जो कंपोनेंट लगते हैं ऊपर से, जिनको हम पेरिफेरल भी बोलते हैं, रिसोर्सेज भी बोलते हैं, है ना, वो लिमिटेड हैं, डिपेंड्स करते हैं एप्लीकेशन के हिसाब से। जैसी एप्लीकेशन वैसे कंपोनेंट लगेंगे। ऐसा तो नहीं है कि हर एक कंपोनेंट लगा के रख दोगे आप, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। इनफाइनाइट नंबर ऑफ कंपोनेंट है, एक ही चिप पर कैसे लगाओगे सभी? तो जैसी रिक्वायरमेंट होगी, जैसा मैंने बोला कि Microcontroller एक स्पेसिफिक फंक्शन के लिए काम करता है और उस फंक्शन के हिसाब से जो जो रिक्वायरमेंट होगी, जितनी रैम चाहिए, जितनी रोम चाहिए, काउंटर, टाइमर, ऑसिलेटर, है ना, प्रोग्राम काउंटर, स्टैक पॉइंटर और भी चीजें, ये तो मैं इस पे ये बता रहा हूँ जो अधिकतर सब पे ही होता है, ये जो मैं बोल रहा हूँ ये सभी पे होते हैं, है ना। स्पेसिफिक है ADC, DAC, what is the ADC and DAC? Analog to digital converter, digital to analog converter, है ना, UART, universal asynchronous receiver transmitter, op amp, ये स्पेशल चीजें होती हैं जो अलग-अलग तरह के यूज होती हैं। तो ये हमारे Microcontroller पर होती हैं, डिपेंड्स ऑन द एप्लीकेशन। तो आई थिंक आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि Microcontroller क्या करता है और ये कैसे प्रोसेसर से डिफरेंस है, Microprocessor से किस तरह से डिफरेंशिएट है। ये मैंने आपको कुछ दो तीन पॉइंट बताए। अभी मैंने आपको चौदह पंद्रह पॉइंट लास्ट पहली क्लास में, पहली क्लास में कम से कम चौदह से पंद्रह पॉइंट डिफरेंस बताया है Microprocessor और Microcontroller का, उसको जरूर देख लें जिससे आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, ओके। अब हमारी बात हो रही थी, हम स्पेसिफिक पढ़ने वाले हैं 8051 Microcontroller, वो हमारे सिलेबस में है 8051।
उसकी हम बात कर रहे थे। हमने 8051 के बारे में ये देखा कि भाई ये उन्नीस सौ इक्यासी, नाइनटी एट, 1981 में इसको इंट्रोड्यूस किया। किसने इंट्रोड्यूस किया? इंटेल ने इसको इंट्रोड्यूस किया, इंटेल ने इसको बनाया, ठीक है, ठीक है। ए जो है हमारा, अ, 8051, इसके फिर हमने फीचर्स देखे थे, बहुत सारे फीचर्स मैंने आपको बताए थे, कम से कम 15-20 फीचर्स बताए होंगे, जो भी हो एग्जैक्ट नंबर नहीं है मुझे याद, लास्ट क्लास में। तो फीचर हमने इसके देख चुके हैं कि भाई ये 8 बिट है, इसमें 4 पोर्ट होते हैं, 4 पोर्ट्स आर अवेलेबल, 4 पोर्ट हमारे बाई डायरेक्शनल होते हैं, ठीक है, जिन पर 8 बिट होता है, 8 बिट का हर एक पोर्ट होता है, मतलब 32 by directional input output line होती है। बता चुका हूं मैं, ये मैं 8051 के फीचर बता रहा हूं आपको, ठीक है। फिर इसके बाद हमने और क्या बात की थी, 8051 के फीचर बताओ जल्दी। इसमें 8 बिट डेटा बस होती है जो कि बाई डायरेक्शनल होती है, और 16 बिट का एड्रेस बस होती है जो कि यूनिडायरेक्शनल होती है। इसमें 32 स्पेशल पर्पज रजिस्टर होते हैं, 8 बिट ईच, ठीक है। इसमें 5 इंटरप्ट्स होते हैं, there are 5 interrupts, 2 hardware interrupts and 3 software interrupts. Hardware interrupts क्या होते हैं? I N T zero, I N T one, है ना। और, अ, सॉफ्टवेयर इंटरप्ट कौन से होते हैं? Timer 0, timer 1 and serial port. इसमें एक सीरियल पोर्ट होता है। ये सभी हमने स्पेशल फीचर पढ़े हुए हैं 8051 में। अब आप बोलो सर ये कब पढ़ा है? लास्ट क्लास में पढ़ा है, आपको पढ़ना है। फिर हमने इसके बाद लास्ट क्लास में बात की थी एप्लीकेशन ऑफ 8051, है ना, स्पेशल एप्लीकेशन। ये यहां तक हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके थे। हमने एप्लीकेशन में यहाँ बताया था consumer appliances, computer, robotics, home appliances, washing machine, microwave oven, है ना, और भी होम अप्लायंसेस में आपके वीडियो गेम हो गए, कम्युनिकेशन सिस्टम में आपका, अ, मोबाइल हो गया, आपका, अ, इंटरकॉम हो गया, कम्युनिकेशन सिस्टम में कहाँ यूज होता है, ऑफिस में कहाँ हो गया, प्रिंटर में हो गया, फैक्स मशीन में हो गया, ऑटोमोबाइल में कहाँ हो गया, आपका ऑटोमेटिक इंजन कंट्रोल में हो गया, एरोनॉटिक्स में कहाँ हो गया, आपका प्रेशर कंट्रोल, टेम्परेचर कंट्रोल, इस तरह से मैं आपको बता चुका हूं। बिल्कुल लिखवाया है, बताया नहीं है, केवल लिखवाए हैं। तो ये हमारे एप्लीकेशन है। This is the last slide, last page जो हमने पहली क्लास में पढ़ा हुआ है। Now from this class we start a new topic that is classification of microcontroller. Microcontroller को किस तरह से क्लासिफाई करते हैं, 8051 इसका एक टाइप है क्लासिफिकेशन का। ये मैं पूरा ये नहीं, ये, ये नहीं लिखा है, क्लासिफिकेशन ऑफ 8051 नहीं लिखा है, ध्यान दें, बहुत से बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर क्या ये क्लासिफिकेशन ऑफ 8051 है? नहीं बच्चे, एक क्लासिफिकेशन ऑफ Microcontroller है। Microcontroller जो आप बनाते हो उनको कैसे क्लासीफाई किया गया है। जैसे किसी ने अलग Microcontroller बनाया, किसी ने अलग बनाया, तो उन दोनों के बीच में कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे? जैसे दो बाइक हैं, आप उनको कैसे क्लासीफाई करते हो? भाई एक बाइक का पिकअप कम है, एक का ज्यादा है, एक का माइलेज कम है, एक का ज्यादा है। तो ये क्या है, की पॉइंट है जिसके बेस पर आप डिसाइड करते हो, है ना। एक में एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम है, एक में नहीं है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इसी तरह Microcontroller को क्लासिफिकेशन के लिए ए हम अलग-अलग फील्ड यूज करते हैं, अलग-अलग क्राइटेरिया यूज करते हैं। अब वन बाय वन हमको हर एक चीज बड़े डिटेल में समझना है। बात समझ में आ रही है? वन बाय वन हमको हर एक चीज बड़े डिटेल में समझना है। चलें तो मैं समझाता हूं। क्लासिफिकेशन ऑफ Microcontroller, इसमें सबसे पहले क्लासिफिकेशन जो किया गया है वो किया गया है ऑन द बिट्स। बिट्स के बेस पर क्लासिफाई किया गया है, on the basis of bits. Bits के बेसिस पर क्या होता है, कैसे होता है, सब मैं बताने वाला हूं, सुनते चलें। On the basis of bits, bits के बेस पर क्लासिफाई किया गया है, मतलब 4 बिट, 8 बिट, 16 बिट, 32 बिट। मतलब क्या है सर इसका, बताऊंगा अभी मैं, सुनते चलना है अभी, है ना। बड़े इत्मीनान से, प्रेम से, इंटरेस्ट से समझना है। जब तक सब्जेक्ट में इंटरेस्ट नहीं आएगा तब तक वो आपके दिमाग में नहीं घुसेगा, ठीक है। तो इत्मीनान से समझे, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन का पहला क्राइटेरिया आ गया बिट्स। क्लासिफिकेशन का दूसरा क्राइटेरिया आ गया मेमोरी। मेमोरी के बेस पर भी हम इसको क्लासिफाई करते हैं। किसको? Microcontroller को। कौन-कौन से क्लासिफिकेशन होते हैं मेमोरी के बेस पे सर? एक्सटर्नल मेमोरी और embedded system memory, embedded memory. Sir ये क्या होता है, आप बता ही नहीं रहे हो। धैर्य, धैर्य रखना जरूरी है बच्चे, धैर्य रखना जरूरी है, सब पता पड़ेगा। तीसरा फैमिली, ये तो बहुत ही अलग टॉपिक है, इसको अलग से लूंगा मैं, अपने आप में एक से डेढ़ घंटे का टॉपिक है। Microcontroller की फैमिली, फैमिली के बेस पर भी क्लासिफिकेशन है, आप देख रहे हो। पहले 8051, 8051 जो Microcontroller है बहुत ही फेमस Microcontroller है, इसलिए इसको ज्यादा पढ़ा जाता है। जैसे Microprocessor में सबसे ज्यादा आप कौन सा पढ़ते हो? 8085 ही तो पढ़ते हो। और भी इतने सारे Microprocessor हैं। मैंने आपको Microprocessor की हिस्ट्री बताई थी शुरुआत से, 4004 कहां से स्टार्ट हुआ है Microprocessor बनना, पर सबको छोड़ के आप केवल 8085 और 8086 पढ़ते हो।
समझ में आ रहा है कितना पुराना Microprocessor है उसको पढ़ते हो, क्योंकि वो उस समय का सबसे फेमस Microprocessor था। और मैंने ये भी बताया कि था कि आज भी कहीं ना कहीं वो यूज हो रहा है, नाम अलग हो जाएगा प्रोसेसर का। अब इंटेल तो उसे बनाता नहीं है, दूसरी कंपनीज बनाती हैं, इंटेल ने दूसरों कंपनीज को दे दिया है, तो उसका नाम अलग है, काम वही है। ये मैं बता चुका हूं आपको, क्योंकि प्रोसेसर जितना एडवांस होगा उतना महंगा होगा। अब छोटा मोटे काम करने के लिए महंगी चीजें थोड़ी डालोगे, बताओ बात क्लियर हो रही है, है ना। ट्रैफिक लाइट है, अब ट्रैफिक लाइट में जो प्रोसेसर लगा वहां महंगा थोड़ी लगाना है। तो डिपेंड्स आपको किस तरह का काम करवाना है, उस तरह का प्रोसेसर डालते हैं, उस तरह का कंट्रोलर डालते हैं, उतना महंगा उतना सस्ता, ठीक है। अब आप बोलो सर ये कंट्रोलर जो बना रखा था 1981 में बना रखा था, कितने साल हो गए आज से, ऑलमोस्ट 42 ईयर पहले की बात आज आप पढ़ा रहे हो सर, क्या काम की हमारे काम की है, क्योंकि आज भी काम तो इसी बेस पर हो रहा है, एडवांस चीजें हो रही हैं, पर बेस वही रहता है। और अगेन द सिमिलर थिंग कि जैसे जैसे आप एडवांस Microprocessor और Microcontroller को पढ़ते हो, आपका एक्सपेंस, खर्चा, कॉस्ट बढ़ जाती है। तो डिपेंड्स ऑन योर रिक्वायरमेंट, आपका रिक्वायरमेंट कितना है उस हिसाब से आप Microprocessor, Microcontroller लगाते हो। पुराने Microprocessor, Microcontroller भी लगाते हो, नए भी लगाते हो, है ना। आप लैपटॉप लेने जाते हो, लैपटॉप में आप देखते हो अभी आई टेन आ गया होगा, अभी मुझे लेटेस्ट तो आई टेन का पता है, है ना, एप्पल में एम वन चिप आती है। तो आई टेन प्रोसेसर का आप लैपटॉप लो और आई फाइव प्रोसेसर का लो, सब कुछ सिमिलर ले लेना उसमें, है ना, वीडियो कार्ड उसमें, साउंड कार्ड, है ना, उसका एक्सटर्नल मेमोरी जो उसकी मेमोरी, सब कुछ सिमिलर हो, केवल प्रोसेसर। आप बोलो सर मुझे आई शॉपकीपर पे जाओ, दुकानदार पे जाओ, उससे आई फाइव और आई टेन प्रोसेसर सब कुछ सेम है, बस प्रोसेसर अलग अलग है। आप देखना कम से कम पांच से दस हजार रुपए का अंतर आएगा। समझ रहे हो आप? आई फाइव और आई टेन प्रोसेसर जिसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं होगा होगा मुझे लगता है आई फाइव आई टेन में शायद ज्यादा चार पांच साल का डिफरेंस हुआ होगा। पांच साल पहले आई फाइव टॉप के प्रोसेसर माने जाते होंगे, एग्जैक्ट मुझे नहीं पता है, है ना, अभी देखना पड़ेगा, बट ऑलमोस्ट चार पांच ईयर, फोर फाइव ईयर्स की बात होगी। पांच साल प्रोसेसर पुराना लोगे तो आपको दस हजार पांच हजार रुपए कम लगेंगे, और पांच साल नया ले लोगे तो दस हजार पांच हजार रुपए ज्यादा लगेंगे। तो आप समझ रहे हो, डिपेंड्स ऑन द रिक्वायरमेंट. छोटी रिक्वायरमेंट है तो छोटा प्रोसेसर लेंगे, छोटा कंट्रोलर लेंगे, है ना, और ज्यादा बड़ी रिक्वायरमेंट है, प्रोग्राम कैसा है, क्या काम करवाना चाहते हो, उस हिसाब से आप ज्यादा प्रोसेसर। अब आप रोबोटिक्स की बात करें, एरोनॉटिकल ENGINEERING की बात करें, जहां पर आप you are designing the missiles, you are designing the space space missiles, या आप स्पेस में हम जो अंतरिक्ष में जो छोड़ते हैं, है ना, उनको हम बना रहे हैं। तो अब उनके लिए आप प्रोसेसर और कंट्रोलर बेस्ट से बेस्ट, सबसे एडवांस लोगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? डिपेंड्स। हाँ जी चलें, तो हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन। सैटेलाइट, स्पेस सैटेलाइट, अभी दिमाग से एकदम उड़ गया, सैटेलाइट्स बनाते हैं, ठीक है, तो उनके लिए एडवांस चाहिए। हाँ जी हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था, मेमोरी। तो classification of microcontroller memory के बेस पर भी किया जाता है। फिर हम बात कर रहे थे फैमिली, तो सबसे फेमस Microcontroller वो था उस समय का 8051 था। अब इसको सबसे पहले तो इंटेल भाई, Intel, you know the Intel, है ना, प्रोसेसर बनाने की सबसे बड़ी कंपनी, और अधिकतर आप इंटेल के ही सुनते हो। उस समय इंटेल ने बनाया इसे, एटमेल ने बनाया, डेलस ने बनाया, फिलिप्स ने बनाया, साइमंस ने बनाया। 8051 को सभी ने अलग-अलग कंपनियों ने बनाया, ठीक है। फिर उसके बाद मोटोरोला का फैमिली, इसको हम पढ़ेंगे, फैमिली ऑफ Microcontroller अलग से पूरा टॉपिक है, ठीक है, starting from the 8051, then Motorola का कौन सा Microcontroller आया, उसने कौन सा बनाया वो पढ़ेंगे, देन हम पिक का पढ़ेंगे, देन हम टेक्सास जो इंपॉर्टेंट है, नेशनल आर्म अदर जो जो इंपॉर्टेंट है। तो ये फैमिली के अंदर आप देख रहे होगे अलग-अलग कंपनीज ने अपने Microcontroller बनाए हैं और 8051 को भी अलग-अलग कंपनियों ने बनाया है। ये सभी हम पढ़ने वाले हैं। फैमिली के बेस पर हमारे Microcontroller क्लासीफाई हुए। फिर अगला क्लासिफिकेशन आता है इंस्ट्रक्शन सेट के बेस पर। इंस्ट्रक्शन सेट के बेस पर, इंस्ट्रक्शन सेट दिख रहा है, कलर दिख रहा है, हाँ जी दिख रहा है, ठीक है। इंस्ट्रक्शन सेट, इंस्ट्रक्शन सेट आपने दो तरह के सुनोगे, CISC and RISC, complex instruction set computer and reduced instruction set computer, computing कुछ भी आप बोलें तो दो तरह के इंस्ट्रक्शन सेट होते हैं जो कि हम पढ़ते हैं, जिनके बेस पर Microprocessor, Microcontroller डिफाइन होते हैं, जिनके ऊपर वो क्लासीफाई होते हैं। तो Microcontroller भी इन दो के बेस पर हम क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। रिस्क और सिस्क क्या है हम पढ़ेंगे। और मैं आपको बता दूं ये इंपॉर्टेंट है, तो इनमें मैं अलग से आपको डिफ्रेंशिएट एक पूरा चार्ट भी बनवाऊंगा, ये पूछे जाते हैं what is the difference between RISC and CISC, इस पर एक पूरा चार्ट हम पढ़ने वाले हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। अगला क्या इंपॉर्टेंट है, that is architecture.
दो तरह के आर्किटेक्चर है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी डायरेक्ट आपको पूछा जाता है, क्वेश्चंस इस पे भी आपसे पूछे जाते हैं। What is the difference between von Neumann architecture and Harvard architecture? Von Neumann and Harvard, von Neumann and Harvard architecture, इनके बीच में भी डिफरेंस है जिसको हमें बड़े अच्छी तरह से पढ़ना है, क्योंकि इस पे भी क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछे जाते हैं। वॉन न्यूमन और हार्वर्ड के बारे में थोड़ा सा मैंने आपको ऊपर मोटा-मोटी बता चुका हूं, याद है पिछली क्लास में मैंने क्या बोला था कि वॉन न्यूमन और हार्वर्ड डिपेंड करते हैं आप किस तरह से मेमोरी यूज कर रहे हो, कौन सी मेमोरी, डेटा मेमोरी और प्रोग्राम मेमोरी, याद है? उसके बेस पर ये क्लासीफाई किए गए हैं। समझेंगे इसको, डिफ्रेंशिएट करेंगे बड़े इत्मीनान से, क्योंकि इस पे क्वेश्चन डायरेक्ट आता है। ठीक है, तो इन दोनों को हम अलग से डिफ्रेंशिएट भी पढ़ेंगे साथ साथ, क्यों उस पर क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं। बाकियों को हम समझते हैं, इनको हम जरा डिटेल में समझेंगे क्योंकि इन दोनों पे क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। ठीक है, फैमिली तो अलग ही है, इसको तो अलग से पढ़ना है, ये तो अपने आप में एक से दो घंटे का टॉपिक है, एक डेढ़ घंटे का जो भी टाइम लगेगा, एग्जैक्ट नहीं पता कितने टाइम लगेगा। हाँ जी, चलें तो then start classification. Now the classification according to bits. One by one चलूंगा मैं, पहले बिट बताऊंगा, फिर मेमोरी बताऊंगा, फैमिली छोड़ दूंगा, फैमिली बताऊंगा नए टॉपिक में नेक्स्ट क्लास में, फिर मैं इंस्ट्रक्शन सेट बताऊंगा, फिर डिफरेंशिएट पढ़ेंगे, differentiate between RISC and CISC, then architecture पढ़ाऊंगा, देन डिफरेंशिएट पढ़ेंगे वॉन न्यूमन एंड हार्वर्ड। ये आज की क्लास में हम अभी क्लास में पढ़ेंगे, ये हमारा आज का पढ़ने का काम है इस क्लास का। Okay, now start classification of microcontroller according to the bits. According to the bits, तो अकॉर्डिंग टू द बिट्स आप देख रहे हो 8 bit microcontroller, 16 bit microcontroller, 32 bit microcontroller और एडवांस ले लो तो ये सर है क्या चक्कर, ये बता चुका हूं मैं आपको। बताओ जरा क्या बताया था, 8 बिट Microcontroller है या 16 बिट है, व्हाट इज दिस? ये बिट से मतलब क्या होता है, इसकी वर्ड लेंथ होती है, वर्ड लेंथ होती है, मतलब 8 बिट वर्ड लेंथ है, 8 बिट वर्ड लेंथ। जरा शब्दों पर ध्यान दें, 8 बिट वर्ड लेंथ।
8 बिट वर्ड लेंथ है। मतलब सर ये मतलब क्या है? मतलब ए Microcontroller जो है 8 बिट का, ये 8 बिट डेटा को एग्जीक्यूट करेगा, फैच करेगा, प्रोसेस करेगा। तो मैं लिख देता हूं, it execute 8 bit, it execute fetch, ठीक है, प्रोसेस 8 बिट डेटा। जो भी हमारा डेटा आ रहा है 8 बिट का, 8 बिट डेटा पर ही काम करेगा ये, इसलिए 8 बिट Microprocessor बोला। बिट्स के आधार पर हमारा ये डिफरेंशिएट है। किसके आधार पर? बिट्स के आधार पर। और बिट्स क्या होती है? कितने बिट का वो प्रोसेस करेगा, कितने बिट को एग्जीक्यूट करेगा, कितने बिट को फैच करेगा। सिंपल एग्जाम्पल कौन से हैं इसके? 8031, 8051 एग्जाम्पल है इसके, ठीक है। तो अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि जो प्रोसेस फैचिंग है ये 8 बिट पर होने वाली है। पढ़ लो, इसमें जो लाइन लिखी है, 8 bit microcontroller execute logical and arithmetic operation on the 8 bit, है ना, ऑन 8 बिट, ऑन 8 बिट और लिखेंगे। एग्जाम्पल इसके इंटेल 8031 और 8051 इसके एग्जाम्पल है, ठीक है। अब जैसे जैसे समय गुजरा आपको ज्यादा बिट्स की रिक्वायरमेंट हुई, ज्यादा बिट्स एग्जीक्यूट करना है, प्रोसेस करना है, है ना, फैच करना है एट ए टाइम, तो फिर आपने और एडवांस Microcontroller बनाए, 16 बिट Microcontroller बनाया। काम वही है, 8 बिट वाला 8 बिट के साथ काम कर रहा है, 16 बिट वाला 16 बिट के साथ काम कर रहा है, 32 बिट वाला 32 बिट के साथ काम करेगा। अब आपको एक बात तो समझ में आई रही होगी, इतना तो आपका कॉमन सेंस होगा कि जो हायर बिट के साथ काम कर रहा है उसकी एफिशिएंसी ज्यादा है, वो ज्यादा फास्ट होगा। इतनी बात तो समझ में आ रही होगी ना आपको, है ना। जो जितनी ज्यादा हाई बिट के साथ काम करेगा, जितने हायर बिट का Microcontroller होगा, वो उतना ज्यादा एफिशिएंट होगा, फास्ट होगा, है ना। सिंपल सी बात है, वो ज्यादा लेटेस्ट होगा। 16 bit microcontroller execute with greater accuracy and performance in the contrast to the 8 bit. Simple सी बात है, मैंने अभी आपको बताया कि 16 बिट वाला ज्यादा एक्यूरेसी से काम करेगा, लेटेस्ट है। 16 बिट पर एक साथ काम कर रहा है, वो 8-8 बिट के साथ काम कर रहा है बेचारा गरीब आदमी, ठीक है। पर गरीब जरूर है, 8051 सबसे ज्यादा है, कौन समझ, इसका एग्जाम्पल है 8096। अब 8096 किसी को याद है? किसी को नहीं है याद, ना कोई पढ़ता है।
क्या आपने 8096 में बदलाव कर दिया, किसी को नहीं परवाह, कोई नहीं पढ़ रहा। तो सीधी सी बात है भाई, जब पहली बार कोई अच्छी चीज याद आती है, जब पहली बार कोई अच्छी चीज बनाई जाती है उसी को याद रखता है, उसके बाद फिर कोई याद नहीं रखता कि भाई क्या बना है। जब फिर नया कुछ बनता है तो फिर आपको चीजें याद रहती हैं। तो पहली बार जो Microcontroller बना वो सबसे बेस्ट, उस टाइम का सबसे बेहतर 8051 बनता है, इसलिए 8051 को हम पढ़ रहे हैं। उसके बाद इतने Microcontroller बन गए, कोई नहीं पढ़ रहा। 8096 बेचारा कौन याद रख रहा है इसको, कोई नहीं रख रहा है याद, भले ही एक्यूरेट बना रहे है ना। ठीक है भाई, तो क्या बोला, 16 बिट Microcontroller, इसमें एक वर्ड सेम है, जो लाइन मैंने लिखाई है ये इधर नहीं लिखी है, इसलिए कुछ मैं इधर जानबूझकर आपकी स्लाइड में छोड़ देता हूँ जिससे आपका ध्यान रहे, थोड़ा बहुत आप खुद भी हाथ पांव चलाओ। कुछ बच्चे बढ़िया बैठ जाते हैं ऐसे, कुछ भी हाथ पैर नहीं चलाते, सब तो सर पका पकाया मिलेगा, भाई पका पकाया कुछ नहीं मिलता, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। तो ये लाइन जरूर लिख लेना, 8 बिट वर्ड लेंथ होती है 8 बिट Microcontroller की, it execute fetch process 8 bit data. 16 bit के लिए it has 16 bit word length, मतलब इसका मतलब क्या होता है, it process, it process fetch execute, कुछ भी बोलो आप, it process fetch execute 16 bit data, 16 bit data. Is it okay? Yes, okay. और एक लाइन जो इंपॉर्टेंट है इसके साथ साथ कि ये ज्यादा एक्यूरेसी के साथ काम करेगा और परफॉर्मेंस इसका बेहतर होगा, ये सिंपल सी बात है, you know that. Now the next is 32 bit microcontroller. Again the similar thing. What is the 32 bit? The word length, the word length of 32 bit microcontroller is the word length, the word length of 32 microbit controller, the word length, it has the word length of 32 bit. चलो लिख देते, the word length of 32 bit microcontroller is 32 bits. इसकी 32 बिट्स की वर्ड लेंथ होती है, और मतलब आपको समझ में आ ही गया होगा, मतलब इट प्रोसेस, वही लाइन बार बार, it process fetch execute 32 bit data. I think एक क्लियर हो गया होगा। Again the similar thing, 32 bit वाला और एडवांस हो गया और फास्ट हो गया। तो अब इसको पढ़ लेते हैं। Is employed mainly in automatically controlled appliances. कहां पर मेनली यूज होता है भाई? ज्यादा एडवांस हो गया तो automatic controlled appliances, automatic controlled appliances, जो ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम होते हैं ना, ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम पढ़ा है थोड़ा बहुत, अभी नहीं पढ़ा होगा आपने। कंट्रोल सिस्टम भी एक अपने आप में बड़ा बेहतरीन सब्जेक्ट है, बहुत ही बढ़िया सब्जेक्ट है। जो सिस्टम आप डिजाइन करते हो, सिस्टम क्या है sir? What is the system? Everything is the system. आप खुद अपने आप में एक सिस्टम हो, हर कुछ एक सिस्टम है। ये जो मैं लगाया हूं ये सिस्टम है, ये जो ट्यूबलाइट है, लाइट है, बोर्ड है, ऑल थिंग्स आर सिस्टम। हर कुछ सिस्टम है। ये पंखा है सिस्टम है, एसी है सिस्टम है, फ्रिज है सिस्टम है, आपकी four wheeler, two wheeler, all the things are system. What is the system? System यहाँ पे हम कंट्रोल सिस्टम नहीं पढ़ रहे हैं, बस आपको एक छोटी सी बात बता रहा था कि कंट्रोल सिस्टम के अंदर हम पढ़ते हैं जब ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम डिजाइन करते हैं, है ना। कंट्रोल सिस्टम भी दो तरह के होते हैं, ओपन लूप और क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम, ठीक है ना। तो हम, अ, क्या बात कर रहे थे, क्लोज लूप कैसा होता है, एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, बढ़िया अभी याद आ रहा है इसलिए अच्छा लग रहा है आपको बताने के लिए। आपका इंटरेस्ट आएगा फ्यूचर में, आपको पढ़ना है तो आपको इंटरेस्ट बना रहा है कि हाँ सर ने एक बार कुछ समझाया था कंट्रोल सिस्टम के बारे में। जैसे अपन एयर कंडीशनर की बात करें, ऑटोमेटिक की बात समझाना चाहता हूं मैं, जो इधर ऑटोमेटिक वर्ड आया उसका मतलब क्या है, ऑटोमेटिक कंट्रोल्ड अप्लायंसेस, ये बात समझाना चाहता हूं मैं, इसलिए ये बात एग्जांपल ले रहा हूं। ऑटोमेटिक का मतलब होता है, एयर कंडीशनर की बात करें, आप एयर कंडीशनर को, जो आप एयर कंडीशनर घरों में यूज कर रहे हो, आप एयर कंडीशनर को क्या करते हो, सेट कर देते हो। कितने पर सेट कर देते हो? सपोज मैंने उसे 20 डिग्री पर सेट कर दिया, 25 डिग्री पर सेट कर दिया, ठीक है। अब आप देखोगे कि आपके रूम का टेम्परेचर 25 डिग्री से ज्यादा है, 40 डिग्री है, 35 डिग्री है, गर्मियों में जैसे जहां पर हो, तो आप देखोगे कि रूम ठंडा होता है एसी से, और जब आपके रूम का कंप्रेसर ऑन हो जाता है, जैसे ही रूम का टेम्परेचर आपका जो आपने सेट किया है उस टेम्परेचर से ज्यादा होगा, compressor will on, then when the compressor on, compressor जब ऑन होगा वो ठंडी हवा देगा और आपके रूम के टेम्परेचर को 25 डिग्री पर लेके आएगा। आपने तो रिमोट से सेट कर दिया, ये आपको नहीं करना है, वहां जाके थोड़ी कंप्रेसर ऑन करोगे ऑफ करोगे, अपना काम खत्म आपका। आपने तो एसी ऑन करके 25 डिग्री लगा दिया, अब बाकी बेचारा एसी करता रहेगा। अब मैं ऑटोमेटिक की बात बता रहा हूं, what is the meaning of automatic. अब 25 डिग्री सेंटीग्रेड आपके रूम का टेम्परेचर आ गया, कंप्रेसर विल बी ऑफ।
Now it already senses, ये सेंस करता रहता है, वहां सेंसर भी लगे रहते हैं, आपके रूम के टेम्परेचर को सेंस करते रहेंगे। जैसे ही टेम्परेचर फिर आगे बढ़ा, 25 से ऊपर गया, फिर कंप्रेसर ऑन हो जाएगा, then it will again make your temperature to 25 degree. तो ये ऑटोमेटिक हो रहा है, आप नहीं कर रहे हो, एक क्लोज लूप सिस्टम है, आपको नहीं करना है, ऑटोमेटिक सेट कर दिया, आप तो बाहर निकल आएगा टेम्परेचर 25 डिग्री आपके रूम का। आपके रूम का टेम्परेचर 25 डिग्री से जैसे ही कम ज्यादा होगा, कंप्रेसर ऑन करके उसको मैनेज कर देगा। क्या ये बात समझ में आई आपको? समझ में आई क्या? कंप्रेसर ऑन हो जाएगा। तो this is the automatic control system. इसी तरह के ऑटोमेटिक चीजों में आप इनको microcontroller, advanced microcontroller भी यूज देखेंगे, क्योंकि जैसे जैसे चीजें ऑटोमेटिक हो रही हैं, आप स्पेस इंजीनियरिंग में जाएंगे, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में जाएंगे, आप मॉडर्न मेडिकल इंस्ट्रूमेंट देखेंगे, सब ऑटोमेटिक हो रहा है आजकल। हर कोई चाहता है भाई बस बटन दबाओ और आनंद पाओ, हर कोई चाहता है बटन दबाओ और आनंद पाओ, तो मतलब भाई चाहते क्या हो? ऑटोमेटिक होना। और ऑटोमेटिक होने के लिए आपको एडवांस चीजें चाहिए, एडवांस Microcontroller. भाई देखो, एवरीथिंग इज ए सिस्टम, हर कुछ एक सिस्टम है, और डिपेंड करेगा किस तरह का सिस्टम है, क्लोज लूप है, ओपन लूप है, ऑटोमेटिक है, डिपेंड करेगा, वो अपनी अलग बात है, अलग अपना कंट्रोल सिस्टम की बात है। और हर किसी में जितना ज्यादा हाई सिस्टम होगा, एडवांस सिस्टम होगा, उतना हाई Microcontroller लगा होगा। बिना Microcontroller के काम नहीं होगा। मैंने आपको पहले ही बता दिया है, जितना डिजिटलाइज हो रहे हो आप, उतना Microcontroller की तरफ जा रहे हो, ठीक है ना। सिंपल है बात, क्लियर हो रही है मेरी। अब आप बोलो सर एक फैन लगा है, एक फैन, उसमें क्या Microcontroller है? भाई उसमें काहे के लिए Microcontroller है? समझना, समझना, मैं आपको Microcontroller का यूज फैन में बता रहा हूं, है ना। सुनना, बड़े प्रेम से सुनना। देखो बच्चे पूरा सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं पर उनको पता ही नहीं है कि पढ़ क्या रहे हैं। इंटरेस्ट आना चाहिए सब्जेक्ट में। जब तक इंटरेस्ट नहीं आए, जब तक आपको ही लगने लगे कि हाँ यार कुछ है सब्जेक्ट में, तब तक मजा नहीं है। हाँ जी, मैं बात कर रहा था कि एक बिल्कुल मामूली सा फैन है। सर मामूली फैन का मतलब क्या होता है? फैन तो फैन ही होता है, होता है भाई। आजकल आप फैन देखो, लाइट चमक रही है फैनों में, रिमोट से चल रहे हैं फैन, टाइमर लगा रखा है फैनों में, है कि नहीं? आ रहे हैं। पर अपने घरों में कैसे फैन लगे होते हैं? बिल्कुल बेचारे सीधे साधे सज्जन। कैसे आपने बेचारों को घुमा दिया, एक पर, दो पर, तीन पर, चार पर, पांच पर।
यही तो है। कैसे रहते हैं छोटे छोटे से फैन अपने बेचारे, रिमोट आपको क्या होता है, कुछ नहीं होता है, केवल आप अपने रेगुलेटर से मैनेज कर रहे हो उसको। वहां पर क्या sir microprocessor Microcontroller लगा है? अरे काहे का Microprocessor, कोई प्रोग्राम थोड़ी चल रहा है उसके अंदर बेचारे के अंदर, वहां तो आप मैनुअल काम कर रहे हो। देखो ध्यान दें, ध्यान दें मेरे वर्ड्स पर। यहां फिर मैं आपको बता रहा हूं कि Microprocessor Microcontroller कहां पर यूज होता है। इस बात को फिर से अपन डिस्कस कर रहे हैं। नॉर्मल फैन जो हम घरों में हैं, वहां पर कोई प्रोसेसर कोई कंट्रोलर यूज नहीं है, आप काम मैनुअली कर रहे हो। What is the mean of manual? Manual means you are doing the work yourself. आप खुद हाथ से रेगुलेटर को कम ज्यादा करके स्पीड को मैनेज कर रहे हो। यही तो फैन का काम है। उसमें लाइट आ रही है और लाइट रेगुलेटर के थ्रू जाती है और रेगुलेटर में आप कम ज्यादा करके, रेजिस्टेंस कम ज्यादा करके, उसके अंदर जो लाइट जा रही है उसे कम ज्यादा करके उसकी स्पीड कम ज्यादा करते हो। यही तो करता है फैन। ये हो गया नॉर्मल फैन। अब जो एडवांस फैन आ रहे हैं उसमें Microprocessor Microcontroller होते हैं। भैया रिमोट से चल रहे हैं। रिमोट मतलब प्रोग्राम, जहां प्रोग्रामिंग आई वहां पर कंट्रोलर और प्रोसेसर आ गया। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? और जितना एडवांस, भाई कुछ कुछ फैन ऐसे हैं जो आप देख रहे हो दस दस हजार रुपए के, पता नहीं मेरे को तो, मैंने तो नहीं लिया, दस दस हजार रुपए के आ रहे हैं। अब भैया पांच पांच दस दस हजार रुपए के फैन आ रहा है, लाइट चमक रही है, प्रोसेस इससे अपने आप ऑन ऑफ जाने क्या क्या हो रहा है उसमें, ठीक है। पांच पांच दस दस हजार, मुझे नहीं पता एग्जैक्टली, ना भी आता हो दस हजार का, पर मुझे लगता है पांच सात हजार का तो आता ही होगा, है ना। नहीं कोई बच्चा जाएगा सर दस हजार का तो कोई पंखा ही नहीं आ रहा, भाई मुझे नहीं पता, मैं तो ऐसा ही बोल दिया एक रैंडम नंबर, पांच हजार दस हजार का आता होगा, पर मुझे लगता है जो अच्छे हाई क्वालिटी के फैन आ रहे होंगे जिनमें बहुत एडवांस चीजें आ रही होंगी, जो भी काम अब आप मैनुअल कर रहे थे वो बटन दबा के हो रहा है, और फिर वही बटन दबा के आनंद लेना है तो एडवांस चीजें डालनी पड़ेगी। एडवांस चीजों में बेचारे एट बिट को छोड़ के सोलह बिट डालो, सोलह बिट को छोड़ के बत्तीस बिट डालो और एडवांस डालो, ठीक है ना। तो I think आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी, जो मैं समझाना चाह रहा हूं समझ गए होगे आप। तो आप बता तो सकते हो, कोई आपसे पूछे कि भाई बताओ तुम प्रोसेसर पढ़ाए, मैं कंट्रोल सिस्टम पढ़ाता हूं, मैं Microprocessor Microcontroller पढ़ाता हूं, बच्चों से बोलता हूं चलो एक एग्जांपल दे दो मुझे, आपके आसपास कहाँ यूज होता है Microprocessor Microcontroller और कैसे यूज होता है। मैं आपको बता दूं बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाते, रट लेते हैं, sir Microprocessor Microcontroller के फीचर्स पूछ लो। अरे मैं क्यों पूछूं फीचर, वो तो आपको रटा हुआ है। हाँ फीचर के अंदर भी पूछ लूंगा मैं प्रैक्टिकल चीज तो नहीं बता पाओगे। इसीलिए प्रैक्टिकल थिंग्स को रिलेट करना सीखें टू योर सब्जेक्ट। जब आप सब्जेक्ट को प्रैक्टिकल चीजों से रिलेट करोगे तब आपका इंटरेस्ट क्रिएट होगा, तब चीजें आपको आसपास दिखने लगेंगी, ठीक है। चलें भाई आगे बढ़ते हैं।
हाँ हो गया भाई, ये तो हो गया। तो हमारा क्या लिखा था, लाइन पढ़ लो, 32 बिट Microcontroller applied, employed होता है, एम्प्लॉयड अप्लाइड एक ही बात है, यूज है ना, नहीं तो बोले एम्प्लॉयड क्या है sir. Mainly in automatically controlled appliances such as office machines, implantable medical appliances, etc, है ना। It required 32 bit instruction to carry out any logical and arithmetic function. ठीक है क्या, 32 bit carry out. Now the next is classification according to the memory devices. Classification according to the memory devices. अब हम बात कर चुके हैं, क्या बात कर चुके हैं कि क्लासिफिकेशन का एक और प्रकार है मेमोरी के बेस पर। क्या प्रकार है कि मेमोरी कैसी है, एक्सटर्नल मेमोरी Microcontroller है, एम्बेडेड मेमोरी Microcontroller है। तो भाई ये किस पर डिपेंड करता है? There are two type of memory, मैं पहले ही बता चुका हूं, फिर एक बार बता देता हूं। हमारे पास दो तरह की मेमोरी है, एक होती है program memory, please listen carefully. हमारे पास दो तरह की मेमोरी होती है, एक होती है प्रोग्राम मेमोरी और एक होती है डेटा मेमोरी। प्रोग्राम मेमोरी क्या है sir? Program memory is a memory which store program. ठीक है, ध्यान से सुने, it is use to store the program. लिख देता हूं, it is use to store program. क्या लिखा है? Program memory, it is use to store program, very good. And second होती है हमारी डेटा मेमोरी। पहले मैं नाम बता रहा हूं, बता चुका हूं, फिर मैं फिर से एक बार बता दूंगा, बच्चे भूल जाते हैं, कोई बात नहीं, सभी भूल जाते हैं। डेटा मेमोरी क्या होती है सर? डेटा मेमोरी होती है it is use to store data. हाँ जी, अब हम बात करते हैं जरा फिर से कि प्रोग्राम मेमोरी डेटा मेमोरी होती क्या है। देखें भाई, प्रोग्राम मेमोरी में प्रोग्राम सेव करते हो, डेटा मेमोरी में डेटा सेव करते हो।
सर ये प्रोग्राम होता क्या है? अगर मैं इसकी आपको प्रोग्राम की डेफिनेशन बोलूं तो ये इंस्ट्रक्शन जो लिखे रहते हैं वो एक logical arrangement of the instruction is a program. Definition बोल दी प्रोग्राम की। अरे सर फिर वही बात, आप बता नहीं रहे हो, आप तो डेफिनेशंस में उलझा रहे हो। What is the program? Logical arrangement of instruction is a program. चाहो तो लिख लो, कभी आपसे कोई पूछ ले व्हाट इज द प्रोग्राम, ठीक है। प्रोग्राम क्या होता है यहां पर लिख देते हैं, नए उस पर ले लेते हैं। वन मिनट, क्या खुल गया भाई? अरे भाई कहाँ गए हो, आ जाओ बैकग्राउंड। हाँ जी हाँ, तो क्या बोला, प्रोग्राम की डेफिनेशन कभी कोई पूछ ले, what is the program, program क्या है? Logical arrangement of logical arrangements of instruction, logical arrangement of instruction called program. हाँ जी सर, तो बात समझ में आ गई। ये तो सिंपल प्रोग्राम की डेफिनेशन बताई जो कि जरूरत नहीं है, पर हाँ कभी पूछ ले तो पता होना चाहिए। हाँ आप बात करते हैं सर प्रोग्राम का कोई एग्जाम्पल बताओ आप, होता क्या है, डेटा का एग्जाम्पल बताओ। पहले एक बात बता दूं कि मेमोरी में हम दो तरह की चीजें सेव करते हैं। मेमोरी में आप डेटा सेव करते हो और प्रोग्राम सेव करते हो। डेटा, प्रोग्राम, फिर सर आप एग्जाम्पल नहीं बता रहे हो। आपका जो कंप्यूटर है उसमें क्या रख रखा है आपने? सर क्या बोल रहे हो? अरे भाई जनरल बात बताओ, क्या रख रखा है? सर गाने हैं उसमें, मूवीज हैं उसमें, और कुछ ऐसी चीजें जो आपको नहीं बताएंगे सर, कोई बात नहीं, कुछ तो है। डेटा, दोज आर डेटा, वो क्या है? डेटा है। तो सर प्रोग्राम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम रख रखा है आपने, है ना, जो भी रख रखा है, विंडोज टेन है और, और जो भी है हमारे, और भी चीजें हैं, जैसे आप कोई जो मैं बता चुका हूं वीडियो प्लेयर है आपके पास, वीएलसी है, केएम है, मीडिया प्लेयर है, जो भी प्लेयर होंगे हैं, हाँ जी सर है, तो उसमें प्रोग्राम है। समझ में आ रहा है? तो हम मेमोरी में दो तरह की चीजों को सेव करते हैं, किस किस को? प्रोग्राम और डेटा को। तो जब प्रोग्राम सेव है उसके बेस पर प्रोग्राम मेमोरी बोलेंगे, और जब डेटा सेव है तो उसको डेटा मेमोरी बोलेंगे। और इसका लेटेस्ट एग्जांपल मैंने क्या दिया था आपको, व्हाट्सअप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, सब चीजें नौटंकी जो चल रही हैं, what's, what are, what they are, They are program, application है, प्रोग्राम है वो, है कि नहीं? और उनके अंदर आपकी जो चैटें डली हुई हैं, सीक्रेट चैटें, सीक्रेट चैट, चैटें, समझ रहे हो आप? चैट्स नहीं है, चैटें हैं भैया, चैटें, जो सीक्रेट चैट्स हैं वो सभी डेटा है। तो आई थिंक आपको ये बात समझ में आ गई what is the program, what is the data, ठीक है, दोनों में मतलब समझ में आ गया। चलें अगली बात समझते हैं। इनके बेस पर Microcontroller को क्लासिफाई किया गया है। हाँ जी सर, तो अब हम अपने पॉइंट पर आ जाते हैं सीधा सीधा। External memory microcontroller, embedded memory microcontroller, ऐसा Microcontroller जिसकी चिप पर प्रोग्राम मेमोरी नहीं है। मैंने क्या बोला? मैंने क्या बोला? Microcontroller is a on chip micro computer, जिसमें सभी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चीजें चिप पर होती हैं, इसीलिए इसे ऑन चिप सिस्टम बोलते हैं, ऑन चिप माइक्रो कंप्यूटर बोलते हैं। बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? हाँ जी सर, बिल्कुल बोलते हैं। पर अगर आपका प्रोग्राम मेमोरी चिप पर नहीं है, if program memory is not on chip, कौन से कलर ले लूं? ब्लू ले लेता हूं, ठीक है। हाँ, external memory microcontroller, in this type of microcontroller program memory is not on the chip, program memory is not on the chip. In this type of microcontroller program memory is not on the chip. In this type of microcontroller program memory is not on the chip, वो चिप पर नहीं होती है, ठीक है, डेटा मेमोरी होती है। इसका एग्जांपल क्या है? इंटेल 8031। एग्जांपल क्या है सर? इंटेल 8031 इसका एग्जांपल है। तो अभी तो आपने बोला कि sir microcontroller on chip device है। हाँ जी, ऑन चिप होता है, इसीलिए तो एडवांस होते जा रहे हैं। पहले इनको लगा कि भाई क्या जरूरत है प्रोग्राम मेमोरी को चिप पर डालने की, फिर लगा नहीं भाई जरूरी होता है, जितनी चीजें चिप पर होती हैं उतना सिस्टम फास्ट होता है, उतना रिलायबल होता है, उतना कॉम्पिटेबल होता है, हैंडी होता है।
ये सब चीजें जो मैंने बोला अभी, जो मैंने वर्ड बोली, जो मैंने वर्णमाला बोली अभी आपको, कॉम्पिटेबल, हैंडी, रिलायबल, आपको लग रहा होगा सर ने जाने कौन कौन से इंग्लिश के शब्द पटक दिए। अरे भैया कुछ नहीं है, सब बता चुका हूं पहले यूनिट में, पहले लेक्चर में, सॉरी इससे पहला जो लेक्चर है मैंने पूरी बताया, हैंडी का मतलब क्या होता है, पोर्टेबल क्या है, है ना, फास्ट कैसे होता है, सब मैंने इसको क्लासीफाई किया हुआ है, आप उसको देखें तो आपको समझ में आएगा। हाँ जी, तो बाद में आते हैं, क्या बात कर रहे थे कि इस तरह के Microprocessor, Microcontroller में प्रोग्राम मेमोरी चिप पर नहीं होती है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा दूसरा आ गया embedded memory Microcontroller in, दूसरा कलर यूज करूं इसके लिए, हाँ ये ले लेते हैं। In this type of Microcontroller program memory is on the chip, program memory chip पर होती है, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल तो बता दो भाई, इसका एग्जाम्पल कौन सा है? अरे भाई जो 8051 पढ़ रहे हो वो इसका एग्जाम्पल भी है। अच्छा 8051 इसका एग्जाम्पल है, इंटेल 8051, 8051 लिख देता हूं, है ना। इंटेल हटा दो, और भी लोगों ने बनाया है, उनने भी ऑन चिप बनाया हुआ है, इसलिए 8051 लिख रहा हूं मैं। तो जब मैंने आपको 8051 के फीचर्स पढ़ाए थे तो उसमें एक बात बोली थी, it has on chip RAM and on chip RAM कितनी थी, 128 बाइट की रैम थी, और रोम कितना था, 8051 के बता रहा हूं, 4 किलो बाइट का रोम था 8051 में। मैंने एक बात और बताई थी, 128 बाइट की जो रैम थी that is called the data memory. RAM is called the data memory, it store the data. बोलो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि ऐसे ही हुए? और रोम जो था read only memory, you can only read, ठीक है। ROM store the program. ROM में ऐसा नहीं है कि आपका जैसे रैम में रैम का होता है, रैम में जैसे ही आपने सिस्टम बंद किया, लाइट गई, वॉलेटाइल मेमोरी होती है, जैसे ही काम खत्म, डेटा खत्म, एरेज। ऐसा रोम में नहीं होता है, मैं बता चुका हूं आपको। रोम में ऐसा हुआ तो काम ही खत्म हो जाएगा, सिस्टम काम ही नहीं करेगा। वॉशिंग मशीन में एक आपने Microcontroller यूज कर रहा है, अब Microcontroller क्या करता है, वॉशिंग मशीन में हमारा कपड़े को धोने का पूरा सिस्टम का जो प्रोग्राम है वो रोम में सेव है। प्लीज लिसन केयरफुली। हमारे Microcontroller क्या है जो काम कर रहा है वॉशिंग मशीन में, मतलब कि कपड़े धोने का पूरा सिस्टम एक रोम में, प्रोग्राम एक रोम में सेव है।
अब रोम प्रोग्राम सेव करता है, मैं बता चुका हूं, रोम एक प्रोग्राम मेमोरी है, रैम एक डेटा मेमोरी है, ठीक है। आप चाहें तो लिख भी लें, है ना, नहीं तो बड़े बच्चों को दिक्कत आए आगे। तो रैम जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, रैम को हम डेटा मेमोरी बोलते हैं और रोम को हम प्रोग्राम मेमोरी बोलते हैं। हाँ जी, ठीक है सर, हाँ जी, ये तो बड़ा आसान है, समझ गए, समझ गए सर, इसमें क्या सी बड़ी बात है। हाँ चलो, तो RAM is a data memory और ROM is a program memory. हाँ जी सर, समझ में आ गया, हाँ बढ़िया बात है, समझ में आ गया। तो अब हम, मैं क्या समझा रहा था आपको, मैं समझा रहा था कि प्रोग्राम मेमोरी के जो प्रोग्राम है वो एरेज नहीं होते हैं। लाइट चली गई, सिस्टम बंद हो गया तो खत्म नहीं होंगे, डेटा मेमोरी का डेटा उड़ जाता है। सर ये क्या बात हुई, अभी आपको समझा देते हैं। जैसे वॉशिंग मशीन का काम क्या है, कपड़ों को धोना प्रॉपर तरीके से, टाइमर काउंटर को मैनेज करना, प्रॉपर मशीन को टाइम पर घुमाना जितने टाइम के लिए आपने दे रखा है, यही तो वॉशिंग मशीन करती है। दस मिनट का टाइम लगा है, दस मिनट घुमाएगी, पंद्रह मिनट का लगा है, पंद्रह मिनट का घुमाएगा और कपड़ों को धोकर सुखाकर पकड़ा देगा आपको, ठीक है। अब आप ये सब जो देख रहे हो ये प्रोग्राम के थ्रू हो रहा है, उसके अंदर एक प्रोग्राम डला हुआ है जो ये सब काम कर रहा है। रोम में प्रोग्राम सेव होता है। अब रोम का प्रोग्राम आप चेंज नहीं कर सकते, इरेज नहीं कर सकते, नहीं तो अगर लाइट गई, वॉशिंग मशीन बंद की, बेचारा भूल ही गया वॉशिंग मशीन मैं क्या कर रहा था, मैं क्या करने आया था। इसीलिए रोम रीड ओनली मेमोरी है और रैम डेटा मेमोरी है, रोम प्रोग्राम मेमोरी है और ये हमारा डेटा को रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है ना, समझ में आ गया होगा। तो बस इतनी सी बात आपको बतानी थी इधर कि भाई ये हमारा classification according to the memory device है, ठीक है। क्या क्लियर हुई बात? इसमें कोई डाउट है किसी को? नहीं, इसमें सर कौन सा डाउट वाली बात है, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलें, कितने मिनट का वीडियो हो गया है? चल कोई बात नहीं है। हाँ, अब हमें अगला क्लासिफिकेशन जो पढ़ना है, classification according to the instruction set, classification according to the instruction set. I think video लंबा ना हो इसलिए मैं इसे अगले लेक्चर में आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है ना, क्योंकि ये टाइम ज्यादा लेगा तो वीडियो हमारा लंबा हो जाएगा। So I will cover it in the next class. I think ये सही है, है ना, ज्यादा लंबा वीडियो बनाने से अच्छे छोटी छोटी वीडियो बनाए जिससे आपको सही समझ में आए। तो समझ में आया बच्चों, मजा आ रहा है?
मुझे तो पढ़ाने में मजा आ रहा है, तो आई थिंक आपको भी आ रहा होगा, क्योंकि मैं एक बात मानता हूं, जो जिस तरीके से जिस भावना से पढ़ाया जाती हैं चीजें, उसी तरीके से उसी तरह से उस भावना के साथ आप तक पहुंचती है, है ना। सिंपल सी बात है, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? जैसे आप खाना खाते हैं, हम अच्छे मन से खाना खाओगे, बढ़िया खाना लगेगा शरीर में, उसका बढ़िया से डाइजेशन होगा। खाना आप बुरे मन बुरी भावना से खाओगे, डाइजेशन खराब हो जाएगा, वो आपको डाइजेस्ट नहीं होगा। तो सीधी सी बात है, जिस तरह से चीजें करते हो उसी तरह से वो ट्रांसमिट होती है। तो मेरा मानना है कि मैं बढ़िया तरीके से पूरी मेहनत के साथ पढ़ा रहा हूं, तो आपको भी बढ़िया समझ में आ रहा होगा। और किसी को समझ में नहीं आ रहा है तो क्या करे वो सर, कोई दिक्कत नहीं है, आप वीडियो को एक से दो बार देखें, तीन बार देखें, गारंटेड समझ में आएगा। मैं ये बात बार-बार बोलता हूं कि बच्चों, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, इतनी आसान शब्दों में, इतनी आसान भाषा में, इतने मजे से बहुत ही कम फैकल्टी पढ़ाते हैं। ऐसा नहीं है कि भाई मैं भगवान हूं, मैं ही सर्वज्ञाता हूं, मैं ही हूं, बस केवल मैं और मैं। भाई नहीं, हम तो छोटे से तिनके मात्र फैकल्टी हैं। हाँ, इतने समय से 2008 से मैं पढ़ा रहा हूं, I am teaching since 2008, 2008 से 2011 तक तीन साल इंजीनियरिंग कॉलेज में as a lecturer, assistant professor, आप जो भी बोल रहे हैं, तीन साल वहां पर पढ़ाया। After 2011 I am teaching for a GATE engineering services, assistant engineer, JE, junior engineer और जो हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम है आफ्टर 2011। तो आप 2008 से टीचिंग का अगर मेरा मान है तो आज लगभग लगभग कितने साल होने वाले हैं, 15 ईयर, 14 ईयर कंप्लीट हो गए। तो इतने छोटे एक्सपीरियंस में या बड़े एक्सपीरियंस में आप जो भी बोलना चाहें, थोड़ा बहुत समझ में आ गया कि पढ़ाते कैसे हैं, है ना। ऐसा नहीं बोलूंगा कि मैं ही बहुत अच्छा पढ़ाता हूं, केवल मैं हूं, ऐसा नहीं है। थोड़ा आइडिया लग गया है पढ़ाते कैसे हैं, बच्चों को समझाते कैसे हैं, बच्चों को समस्याएं कैसे आती हैं, बच्चों के दिमाग में चीजें घुसानी कैसी हैं, ये चीजें मेरे को समझ में आ रही हैं और मैं कोशिश करता हूं कि आपको वो समझ में आए। हाँ, बस मेरे में एक ड्रॉबैक है जो मैं मानता हूं। क्या ड्रॉबैक है? थोड़ा सा स्पीड स्लो है, धीरे पढ़ाता हूं। अब ये ड्रॉबैक बोलो या एडवांटेज बोलो, है ना, ड्रॉबैक बोलो या एडवांटेज बोलो। एडवांटेज इसलिए कि हमारे 90% बच्चे एवरेज हैं, बिलो एवरेज हैं, जिनको धीरे धीरे ही समझ में आता है। 10% बच्चों के लिए ये हमारे, मैं जो बता रहा हूं दैट इज डिसएडवांटेज। धीरे पढ़ाना 10% बच्चों के लिए दिक्कत है, क्योंकि वो बड़े तेज दिमाग के फास्ट बड़े अच्छे बच्चे हैं। तो भाई वो जरा सा वीडियो फास्ट करके देख लें, फास्ट करके वीडियो देख लें, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पर मैं मानता हूं कि अधिकतर बच्चे एवरेज और बिलो एवरेज होते हैं, मीडियम होते हैं, तो मैं उनके लिए काम कर रहा हूं, मैं उनके लिए ज्यादा मेहनत कर रहा हूं। जो अच्छे बच्चे हैं वो तो पढ़ ही लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
इज इट ओके? समझ में आ रहा है? ठीक है, चलें तो फिर तो मैं क्या बोल रहा था, तो कोई दिक्कत नहीं है, स्पीड का इशू हो सकता है अच्छे बच्चों को, पर कोई दिक्कत, इतनी स्लो भी नहीं पढ़ाता हूं, इतना इस पर भी बहुत काम किया है बच्चों, ऐसे ही नहीं ये चीजें मेंटेन हुई हैं, इतने समय के एक्सपीरियंस से धीरे धीरे डे बाय डे समझा है कि क्या चीजें बच्चों के लिए चाहिए। ज्यादा फास्ट पढ़ा देते हैं बच्चों के दिमाग से ऊपर निकल जाता है, सर ने जाने क्या पढ़ा दिया, ज्यादा स्लो पढ़ा देते तो दिक्कत है। तो ये सब कुछ मैनेज किया गया है, बच्चों से फीडबैक लेके ही मैंने जो भी है इसको इंप्रूव किया है, और भी इंप्रूव करता रहूंगा, आप फीडबैक देते रहें, मैं इंप्रूव करता रहूंगा। चलिए बच्चों, तो अगली क्लास में मिलते हैं जिसमें हम पढ़ने वाले हैं बचे हुए क्लासिफिकेशन। इसको अभी मैं कवर नहीं कर रहा हूं, अगली क्लास में करूंगा, जिसमें मुझे रिस्क सिस्क देखना है, उसका डिफरेंशिएशन देखना है, हमें वॉन न्यूमन और हार्वर्ड आर्किटेक्चर देखना है, उसमें डिफरेंस देखना है। दोनों ही इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट एग्जाम के हिसाब से बोल रहा हूं, क्लास में जो हमारा पढ़ते हैं इंपॉर्टेंट क्या होता है, जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आता है। ठीक है, चलिए बच्चों, तो मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। आई होप समझ में आ रहा होगा, मेहनत करें, सफलता जरूर मिलेगी। नमस्कार।